जय श्री राधे कृष्णा। कैसे हैं आप सभी लोग? हम आशा करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल Spiritual Love222 में। हम ईश्वर से, माँ भगवती से प्रार्थना करते हैं कि आपकी लाइफ में, आपकी फैमिली में सब कुछ बहुत पॉजिटिव हो, आपको ढेर सारी सफलता प्राप्त हो। डियर, रीडिंग करने से पहले हम आपको बता देते हैं अपने न्यू चैनल के बारे में। डियर, अभी हमने नया चैनल क्रिएट किया है, उसके बारे में आपको बता देते हैं ताकि आप लोग अपना प्यार, अपना सपोर्ट उस चैनल पे भी दिखा सकें, अपना प्यार आशीर्वाद बरसा सके। तो डियर, हमारे नए चैनल का नाम है Spiritual journey. आपको न्यू चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो डियर, आप किसी से भी जा सकते हैं, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी जा सकते हैं और कमेंट बॉक्स से भी जा सकते हैं अपने नए चैनल पे। उसे जा कर के जल्दी से सब्सक्राइब करिए और अपना प्यार और सपोर्ट उस चैनल पे भी दिखाइए। डियर, हम उसमें डेली वीडियो अपलोड करते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसमें आपको डेली वीडियोस मिलते रहेंगे, टैरो से रिलेटेड भी मिलते रहेंगे, मेडिटेशन से भी रिलेटेड मिलते रहेंगे और बहुत सारी स्पिरिचुअल बातें भी हो सकती हैं उसमें, ठीक है। तो डियर, आप लोग जल्दी से जाइए और उस चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपना प्यार और अपना सपोर्ट उस चैनल पे भी दिखाइए, ठीक है। तो डियर, अब हम आपको बता देते हैं आज हम कौन सी रीडिंग करने वाले हैं। आज हम रीडिंग करने वाले हैं आपकी कौन सी विशेष पूरी होने वाली है, जो आपको बहुत कुछ बताएंगी। जैसे होता ना, कोई विश पूरी होने से पहले आपकी लाइफ में क्या होगा, आपके साथ क्या होने वाला है, इसके बारे में भी बताएंगे, ठीक है। तो आप जल्दी से एक ऑप्शन चूज़ करिए और अपनी रीडिंग देखिए। और हाँ, किसी भी चीज़ को परमात्मा मत समझ लेना, हम हो या फिर कोई और भी आपको बताए, ठीक है। जैसे हमने रीडिंग किया है तो इसका मतलब ये नहीं कि हम भगवान ही हैं तो हमने जो बताया वो सही होगा, नहीं। रीडिंग एक माध्यम है कुछ चीज़ों को जानने का, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो सही हो। तो डियर, हम भगवान नहीं हैं, भगवान का अंश हैं, तो इसलिए ज़रूरी नहीं है कि पूरी रीडिंग आपसे मैच हो, लेकिन आप इसे सुन सकते हैं। अगर आपको लगता है तो आप इसे अपने से मतलब मैच कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि हाँ ये आपसे मैच हो रही है तो आप उसी हिसाब से चल सकते हैं, ठीक है। लेकिन परमात्मा हर किसी के साथ होते हैं, इस बात को कभी मत भूलना। तो आपने ऑप्शन चूज़ कर लिया होगा और अब आप अपनी रीडिंग देखिए।
आप सभी को प्रेम से राधे राधे। जय श्री राधे कृष्णा। ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल Spiritual Love222 में। हम ईश्वर से, माँ भगवती से प्रार्थना करते हैं कि आपकी लाइफ में, आपकी फैमिली में सब कुछ बहुत पॉजिटिव हो, आपको ढेर सारी सफलता प्राप्त हो। डियर, पहले हम बता देते हैं आपकी डेट ऑफ बर्थ। आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी भी महीने की दो तारीख, चार तारीख, पाँच तारीख, छः तारीख, अट्ठारह तारीख, नौ तारीख, तीन तारीख। डियर, ये आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है। अब हम आपको बता देते हैं आपका बर्थ मंथ। आपका बर्थ मंथ हो सकता है किसी भी, मतलब डेट कोई भी हो सकती है। अब मंथ आपका हो सकता है जनवरी, जैसे तीन जनवरी, उन्नीस जनवरी, बीस जनवरी, इक्कीस जनवरी, इस तरह से आपका हो सकता है। और आपका बर्थ मंथ हो सकता है अक्टूबर, जुलाई, दिसंबर, अप्रैल, मई, ये आपका बर्थ मंथ हो सकता है। आपके नेम का इनिशियल हो सकता है A S V W R T K J L, ये आपके नेम का इनिशियल हो सकता है। डियर, आपकी कौन सी विशेष पूरी होने वाली है, इससे पहले हम आपको बता देते हैं कुछ बातें। कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें सपने बहुत आ रहे हैं, सपने बहुत आ रहे हैं, एंजल्स नंबर बहुत दिख रहे हैं रिपीटेड, लेकिन आपको समझ में नहीं आ रहा कि क्या हो रहा है। आपको ऐसा लगता है नहीं, इससे कुछ नहीं होगा। तो डियर, ये सारी चीज़ें आपके साथ इसलिए हो रही हैं क्योंकि आपकी ज़िंदगी में बहुत कुछ बदलने वाला है, बहुत कुछ। जैसे आपकी ज़िंदगी में कुछ भ्रमित चीज़ें हैं जो आपको लगती हैं कि नहीं ये आपकी हैं। वो हो सकता है कि आपको ऐसा लगे कि ये चीज़ें आपके साथ क्यों हुई, उस टाइम के लिए आपको लगेगा, लेकिन जो आपका भ्रम है वो टूटेगा, वो टूटेगा। उस समय आपको समझ में नहीं आएगा। ये जो एंजल्स नंबर और ये जो सपने आपको बहुत आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा रिपीटेड नंबर दिख रहे हैं, इलेवन इलेवन दिख रहे होंगे, ट्रिपल थ्री दिख रहे होंगे, ट्रिपल सेवन दिख रहे होंगे। तो डियर, ये चीज़ें इसलिए दिख रही हैं कि अब आपकी ज़िंदगी में कुछ बड़ा होने वाला है, अच्छा होने वाला है आपके लिए। तो अच्छा होने से पहले तो कुछ चीज़ें जो आपके भ्रम वाली दुनिया है ना, उसे तो ख़त्म करना ज़रूरी है ना। आपको पता है, किसी अच्छे की शुरुआत के लिए कुछ चीज़ें होती हैं जो हमारे लिए ऐसा लगता है कि ये अच्छी नहीं हुई है, लेकिन उसका होना बहुत ज़रूरी होता है।
जैसे कोई जॉब है, अगर आप उसे कर रहे हैं, उस जॉब को कर रहे हैं, वो जॉब आपके लिए नहीं सही है, उसमें आप खुश नहीं हैं, अगर आपको बहुत अच्छी जॉब मिलने वाली है तो हो सकता है वो जॉब आपकी छूट जाए, आप एक दो महीने बहुत परेशान रहें, उसके बाद आपको कोई जॉब मिले। लेकिन डियर ये बहुत स्ट्रॉन्ग है कि आपके साथ कुछ बड़ा और बहुत अच्छा होने वाला है, लेकिन इससे पहले कुछ चीज़ें आपकी लाइफ में हो सकती हैं जो आपको बहुत परेशान कर दें, जो आपको बहुत परेशान कर दें। उससे आपको घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना है। इन सपनों के और एंजल्स नंबर का मतलब ये है कि ईश्वर आपके साथ हैं, अच्छे टाइम में भी और बुरे टाइम में भी, तो आपको घबराना नहीं है। आपकी जो विश पूरे होने वाली है वो विश ये हो सकती है कि आपको आपके मनपसंद की जॉब मिल सकती है। आप किसी जॉब से बहुत परेशान हो तो आप जॉब को स्विच करने के लिए सोच रहे हो तो आप वो कर सकते हैं। हाँ, उसके लिए आपके पास ऑफ़र खुद आएगा, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा हो सकता है कि आपके पास पहले से वो चीज़ें हों, लेकिन अभी तक आपको लगता था कि नहीं कोई काम की नहीं है, आपको समझ भी नहीं आता था। जैसे कभी-कभी होता है ना कि कुछ लोगों के पास हीरा होता है पर उन्हें समझ में नहीं आता है। तो डियर हो सकता है कि वो काबिलियत आपके अंदर खुद हो कि आप खुद अपना बिजनेस भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। करियर से रिलेटेड जो भी आपकी लाइफ में प्रॉब्लम है वो ख़त्म होने वाली है, लेकिन हाँ थोड़ा सा आपको भी ज़िम्मेदारी से काम करना पड़ेगा। जैसे आलस को छोड़ना होगा और अपने काम पे ध्यान देना होगा। डियर आप वो हीरा हैं कि आपको चमकने से कोई ताकत नहीं रोक सकती है। तो ये जो आपकी विश है ना कि आपका करियर है वो कब स्टेबल होगा, कब ये परेशानियाँ ख़त्म होंगी, आपको लगता है कि सारी प्रॉब्लम्स ना ख़त्म हो लेकिन कुछ तो ख़त्म हो। जैसे करियर से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, जैसे कोई आपकी फैमिली में बीमार रहते हैं तो आपको लगता है कि ये ठीक हो जाए, कम से कम इससे तो सुकून मिले। तो डियर ये चीज़ें हो जाएंगी। अगर आपकी फैमिली में कोई बहुत ज़्यादा टाइम से बीमार है तो वो ठीक हो जाएंगे और आपकी करियर रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है आर्थिक स्थिति से तो वो ठीक हो जाएगी। तो आपको पॉजिटिव रहना है, नेगेटिव नहीं होना है। अगर डियर आप हमसे हमेशा के लिए जुड़े रहना चाहते हैं तो हमने न्यू चैनल क्रिएट किया है, आप उसे सब्सक्राइब करिए, अपना प्यार दीजिए और उस चैनल को भी सपोर्ट करिए। हमारे न्यू चैनल का नाम है Spiritual journey. हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दे रखा है और कमेंट बॉक्स में भी दे दे रखा है, आप जा सकते हैं। अपने नए चैनल पे जाइए और उसे सब्सक्राइब करिए और अपना ख्याल ज़रूर रखिए। आप सभी को प्रेम से राधे राधे।
जय श्री राधे कृष्णा। ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल Spiritual Love222 में। हम ईश्वर से, माँ भगवती से प्रार्थना करते हैं कि आपकी लाइफ में, आपकी फैमिली में सब कुछ बहुत पॉजिटिव हो, आपको ढेर सारी सफलता प्राप्त हो। डियर, पहले हम आपको बता देते हैं नेम का इनिशियल, ठीक है। आपके नेम का इनिशियल हो सकता है S, N, V, O, R, P, J, E, F, M. ये आपके नेम का इनिशियल हो सकता है। अब हम आपको बता देते हैं डेट ऑफ बर्थ। आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी भी महीने की नौ तारीख, दस तारीख, इक्कीस तारीख, तीन तारीख, चौबीस तारीख, चार तारीख, नौ तारीख बहुत स्ट्रांग है, दो तारीख, तीस तारीख। डियर, ये आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है। अब हम आपको बता देते हैं बर्थ मंथ। आपका बर्थ मंथ हो सकता है जनवरी, फरवरी, सितंबर, जुलाई, नवंबर, मार्च। ये आपका बर्थ मंथ हो सकता है। डियर, आपकी कौन सी विश पूरी होने वाली है, इससे पहले हम आपको बता देते हैं अपने नए चैनल के बारे में जो हमने अभी क्रिएट किया है, क्योंकि बहुत सारे लोग हमें कमेंट कर रहे थे कि हम आपको बहुत मिस कर रहे थे, आपकी वीडियो अपलोड नहीं हो रही थी। तो डियर, उस चैनल पे हम डेली वीडियो अपलोड करते हैं, तो आप उससे जुड़ सकते हैं, उसे सब्सक्राइब कर सकते हैं, अपना ढेर सारा प्रेम उस चैनल को भी दे सकते हैं। तो डियर, आप उस चैनल को भी अपना प्रेम दीजिए और उसे सपोर्ट करिए। उस पर हम डेली वीडियो अपलोड करते हैं। उस चैनल का नाम है Spiritual journey. हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, कमेंट बॉक्स में भी दे रखा है, आप उससे जा सकते हैं और उसे सब्सक्राइब करिए और अपना प्रेम दीजिए। अब हम आपको बता देते हैं आपकी विश के बारे में कि आपकी कौन सी विश पूरी होने वाली है। अच्छा, कुछ लोग हैं जो इसे मतलब विश नहीं मानते हैं, मतलब जैसे कुछ लोग होते हैं ना, जैसे किसी चीज़ को मांगते हैं कि ये मुझे मिल जाए, ये मेरे लिए हो जाए, कुछ मन्नत टाइप में। कुछ लोग हैं इस तरह का नहीं, एक जिम्मेदारी है जैसे उनके लिए एक जिम्मेदारी है। हो सकता है कि आप बहुत कुछ करना चाहते हो, किसी ज़रूरतमंद के लिए मदद करना चाहते हैं। आपको लगता है ईश्वर आपको इतना स्टेबल कर दे कि आप दूसरों के लिए कुछ कर सकें। आप दूसरों की हेल्प करने के काबिल बनना चाहते हैं। जैसे कभी आपके फ्रेंड के साथ कुछ होता है या किसी के साथ भी कुछ आप ऐसा देखते हैं तो आपको लगता है कि काश आप इस लायक होते कि आप किसी की मदद कर सकते। तो डियर, ये आपकी विश पूरी होने वाली है। आप कुछ ऐसा करने वाले हैं, कुछ ऐसी मतलब संस्था से जुड़ने वाले हैं, जैसे कुछ भी कुछ बड़ा कर होगा जो आपकी ज़िंदगी में होगा। तो डियर, ये आपकी विश पूरी होने वाली है। बहुत लोग ऐसे हैं जो चाहते तो बहुत टाइम से करना है, लेकिन कुछ जिम्मेदारियाँ इतनी हैं कि जिसकी वजह से कुछ कर नहीं पा रहे हैं। अ, उनको लगता है कि अभी शायद फ्री नहीं है, कुछ कर नहीं सकते, कहीं जा नहीं सकते, इतना टाइम नहीं है। तो डियर, आपकी ज़िंदगी में आपके हिसाब से सब कुछ होगा, आप कुछ भी कर सकते हैं। बहुत लोग ऐसे हैं जो मेडिटेशन करने के लिए कहीं जाना चाहते हैं, लेकिन घर की ज़िम्मेदारियों की वजह से, कुछ परिस्थितियों की वजह से कहीं जा नहीं पाते हैं। तो डियर, आपको फुल टाइम मिलेगा, टेंशन आपकी ज़िंदगी में नहीं होगी कि अगर आप कहीं कुछ करना चाहते हैं तो पहले आपके पास टेंशन है, पहले आप बहुत सोचें फिर आप करें, ऐसा नहीं होगा। तो डियर, ये आपकी विश पूरी हो जाएगी। कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने प्रेम के साथ बढ़ना चाहते हैं, लेकिन समाज, बहुत सारी बातें, और आपको खुद भी समझ में नहीं आ रहा कि क्या ये सही है जो आप करना चाहते हैं। तो आप जैसे ईश्वर से बहुत सवाल कर रहे हैं कि वो आपको रास्ता दिखाएं, वो आपको बताएं क्या सही है क्या गलत है। तो डियर, इसका रास्ता आपको ईश्वर बहुत जल्द दिखाएंगे। कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने प्रेम के लिए बहुत रो रहे हैं, बहुत परेशान हो रहे हैं, और आपको ना जैसे बहुत भ्रमित भी किया गया है। आप किसी से कुछ बात करते हैं तो वो कुछ और बोलते हैं, किसी और से करते हैं तो कुछ और बोलते हैं, आपकी अंतरात्मा कुछ और कहती है। ऐसा नहीं है कि आप हकीकत नहीं जानते हैं, आप जानते हैं, लेकिन फिर भी होता है ना कि एक बार प्रयास कर लेते हैं, शायद सब कुछ ठीक हो जाए। तो इसी तरह से आप उस बात को मानने से इनकार कर रहे हैं। आपको बहुत अच्छे से पता है कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पार्टनर उनके लिए ठीक नहीं है, आपको बहुत अच्छे से पता है, लेकिन फिर भी आप उस बात को मानने से इनकार कर रहे हैं। जैसे हम आपको बताएं, कुछ चीज़ें हमारी ज़िंदगी में भी हैं तो उसे मानने से इनकार करते हैं, लेकिन जो सच है वो सच होता है। तो डियर, इसी तरह से आपने भी मानना होगा, आपको भी मानना होगा। आप बहुत अच्छे से चीज़ों को जानते हैं। जैसे कुछ लोग हैं जिन्होंने हमेशा के लिए कुछ चीज़ें खो दी हैं, कुछ चीज़ें खो दी हैं, कोई इंसान खो दिया है। हो सकता है ईश्वर ने उन्हें आपसे हमेशा के लिए दूर कर दिया हो, उन्हें अपने पास बुला लिया हो। तो डियर, आपको लगता है कि ये क्यों हुआ, ये नहीं होना चाहिए था। आप आज भी उस बात को लेकर बहुत परेशान हैं। तो डियर, अगर आप उसे मान लेंगे और उसे समझने की कोशिश करेंगे तो आपकी ज़िंदगी बहुत आसान हो जाएगी। इस दुनिया में सब कुछ करना पड़ता है खुद ही, समझ रहे, कोई किसी का नहीं कुछ करता है। तो डियर, आप अपने लिए सोचिए और जिस बात से आप भाग रहे हैं उसे मानने की कोशिश करिए। ईश्वर आपके लिए बहुत कुछ अच्छा करना चाहते हैं, लेकिन आपने ही अपनी आंखें बंद कर रखी है, आपने ही ईश्वर से मुंह मोड़ रखा है, इसलिए नहीं हो पा रहा है। तो जो आपकी ये विश है ना कि क्या वो आपके होंगे, तो वो आपके नहीं हो सकते। अगर ये रीडिंग आप अपने पार्टनर के लिए देख रहे हैं, आपकी विश है कि आपको सिर्फ आपका प्यार चाहिए, आपका प्रेम आपको मिल जाए, फिर आपको कुछ भी नहीं चाहिए। तो पता है क्यों वो आपके नहीं होंगे? इस कार्ड रीडिंग में ये है कि वो आपके नहीं होंगे, लेकिन आप बहुत परेशान हो रहे हैं। आप पर्सनल रीडिंग भी ले रहे होंगे, आप कुछ ब्लैक मैजिक का भी सहारा ले रहे होंगे, मतलब बहुत कुछ कर रहे हैं। लेकिन आपको पता है, जिनसे भी आप बात कर रहे हैं उनकी, वो भी ईश्वर के बनाए हुए हैं। तो आपको लगता है कि वो ईश्वर की नियति को बदल सकते हैं? वो आपके लिए कुछ कर सकते हैं? आपको लगता है? चार दिन का प्यार सिर्फ आपको दिला सकते हैं। कुछ ब्लैक मैजिक आप करवाएंगे या किसी तरह से कुछ करेंगे, बहुत ज़्यादा करेंगे, तो सिर्फ चार दिन के लिए वो आपसे अच्छे से बात करेंगे, लेकिन होना वही है जो नियति ने लिख रखा है। तो आप अगर मेडिटेशन करेंगे तो आप बहुत स्ट्रांग हो जाएंगे, आपको सब कुछ समझ में आने लगेगा। जैसे कहते हैं ना, सिक्के के दोनों पहलू देखने में आप सक्षम हो जाएंगे। और जो सक्षम नहीं हो पा रहे हैं तो आप समझ लीजिए कि वो अपने आप को भ्रमित कर रहे हैं। उनको समझ में सब आ रहा है, लेकिन वो देखना नहीं चाहते हैं। तो डियर, आप मेडिटेशन करिए और परेशान मत होइए। आपकी लाइफ में बहुत कुछ अच्छा होगा। आपकी जो विश है ना, ये शायद नहीं पूरी होगी, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना, कुछ चीज़ों की हम गलत डिमांड कर बैठते हैं ज़िंदगी में, वो चीज़ें नहीं मिलती, लेकिन उससे बेहतर बहुत कुछ मिलने वाला होता है। एक टाइम पे लगता है ना कि यार वो चीज़ मेरे लायक ही नहीं थी। जब कभी-कभी होता है कि हम किसी इंसान के लिए बहुत रो रहे होते हैं और ज़िंदगी में जब आगे बढ़ जाते हैं ना, तब लगता है कि नहीं, हमने चुनाव गलत कर लिया था। वो हमें क्या छोड़ेंगे, हम उन्हें खुद छोड़ देते क्योंकि वो हमें नहीं डिज़र्व करते। तो कुछ ऐसी चीज़ें होती ना, जैसे बहुत लोग कहते हैं अरे हम उस चीज़ के लिए रो रहे थे, नहीं, वो चीज़ के लिए नहीं रोना था। तो कुछ ऐसे ही आपकी ज़िंदगी में भी होगा। जिस चीज़ के लिए आज आप परेशान हो रहे हैं, जिस इंसान के लिए आज आप परेशान हो रहे हैं ना, बाद में आपको लगेगा कि नहीं, वो चीज़ आपके लिए नहीं है। ईश्वर ने आपके लिए आपसे बेहतर सोच रखा है। आप अपना ख्याल रखिए और पॉजिटिव रहिए। और अगर आप चाहते हैं तो हमारे नए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसे भी अपना प्यार और सपोर्ट दे सकते हैं। डियर, आप लोग बहुत पॉजिटिव हैं, आपके बहुत प्यारे प्यारे कमेंट हमें मोटिवेट करते हैं। अगर आप उस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, उस पर भी अपना प्यार देते हैं, तो हम और ज़्यादा मोटिवेट हो पाएंगे उस पर नए नए वीडियो अपलोड करने के लिए। तो डियर, न्यू चैनल का नाम है Spiritual journey. हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, कमेंट बॉक्स में भी दे रखा है। आप उसे सब्सक्राइब करिए और हमें बहुत मोटिवेट करिए ताकि हम और ज़्यादा वीडियो अपलोड कर सकें। आप सभी को प्रेम से राधे राधे।